हाँ जी, कल हमने पढ़ा था मरुस्थल का अध्ययन। मरुस्थल को दो भागों में बांटकर पढ़ते हैं, शुष्क मरुस्थल और अर्ध शुष्क मरुस्थल। शुष्क मरुस्थल जीरो से पच्चीस सेमी समवर्षा रेखा तक विस्तार है। अर्ध शुष्क मरुस्थल, जिसको बांगड़ प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है, पच्चीस सेमी समवर्षा रेखा से पचास सेमी समवर्षा रेखा तक विस्तृत है। पच्चीस सेमी समवर्षा रेखा मरुस्थल को शुष्क व अर्ध शुष्क दो भागों में बांटती है। फिर आ जाता है कै शुष्क मरुस्थल, पच्चीस सेमी कम वर्षा वाले भौतिक प्रदेश को शुष्क मरुस्थल के नाम से जाना जाता है। इसे पुनः दो भागों में बांटते हैं, एक बालू का स्तूप मुक्त और जिसका कुल विस्तार है इकतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत, यानी शुष्क मरुस्थल का इकतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत बालू का स्तूप मुक्त है और बालू का स्तूप युक्त है अट्ठावन पॉइंट पाँच प्रतिशत। बालू का स्तूप मुक्त है उसका कारण है पथरीला मरुस्थल, जिसे क्या कहते हैं हम मदाबी कहते हैं। बालू का स्तूप के निर्माण की जो प्रक्रिया है वो पवन द्वारा मिट्टी का कटाव होता है, मिट्टी फिर निक्षेपण की जाती है तो उससे बालू का स्तूप का निर्माण होता है। जब पवन बालू का स्तूप जब पवन द्वारा मिट्टी का निक्षेपण किया जाता है तो बनने वाली जो स्थलाकृति है उसे क्या कहते हैं, बालू का स्तूप कहते हैं। क्या कहते हैं उसे, बालू का स्तूप। सर्वाधिक जो बालू का स्तूप है, सर्वाधिक बालिका बालू का स्तूप जैसलमेर में व सभी प्रकार के बालू का स्तूप जोधपुर में स्थित हैं। इनका जो विस्तार है वो जैसलमेर है, बाड़मेर है, जोधपुर है, बालोतरा है, फलोदी है, बीकानेर है, गंगानगर है और शेखावाटी प्रदेश, शेखावाटी प्रदेश, वटी प्रदेश। बालू का स्तूप मुख्यतः मुख्य प्रकार के इस प्रकार हैं। पहला है बरखान। बरखान पवन की दिशा के विपरीत, इनका जो पवन की दिशा में ढाल होता है उत्तर ढाल होता है और विपरीत दिशा में अवतल ढाल होता है। इनकी आकृति अर्धचंद्राकार होती है, इसलिए इन्हें अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप भी कहते हैं। सर्वाधिक गतिशील व श्रृंखलाबद्ध रूप में पाए जाते हैं। सर्वाधिक गतिशील और श्रृंखलाबद्ध रूप में पाए जाते हैं। सर्वाधिक शेखावाटी चू, चूरू में पाए जाते हैं। सर्वाधिक शेखावाटी चूरू में पाए जाते हैं। दूसरा बालू का स्तूप है अनुप्रस्थ। अनुप्रस्थ क्या होता है, कोई अवरोध होते हैं और अवरोध के सारे सारे मिट्टी का निक्षेपण हो जाता है और ये पवनों के जो पवन होते हैं, पवनों के समकोण में स्थित होते हैं। ये सर्वाधिक बाड़मेर और जोधपुर में पाए जाते हैं। अनुदैर्ध्य और रेखीय पवन बालू का स्तूप, ये पवनों के समानांतर होते हैं, सर्वाधिक जैसलमेर में पाए जाते हैं। तारानुमा तारानुमा बालू का स्तूप कोई हमादा यानी पथरीला मरुस्थल होता है, उसके चारों ओर मिट्टी के निक्षेपण से बनते हैं और ये सर्वाधिक जैसलमेर और सूरतगढ़ में पाए जाते हैं। पैराबोलिक बालू का स्तूप, ये महिलाओं के हेयर पिन के समान होते हैं और बरखान के विपरीत होते हैं, बरखान के विपरीत। ये पवन की दिशा के सम्मुख होते हैं, लगभग सभी मरुस्थलीय जिलों में पाए जाते हैं। फिर आ जाता है सीप बालू का स्तूप। सीप बालू का स्तूप क्या है कि जब बरखान बन जाते हैं तो उसके बाद पवन अपनी दिशा बदल देती है। पवन की दिशा बदलने के कारण बरखान की एक भुजा कट जाती है और एक भुजा आगे की ओर बढ़ जाती है। ये एक भुजा कट गई जैसे और ये भुजा आगे रह गई, तो ऐसी जो आकृति है उसे बाल इस सीप बालू का स्तूप कहते हैं। यही इसमें यही लिखा हुआ है, ये जो है ये यही लिखा हुआ है। फिर आ जाता है सब्र का बीज। मरुस्थल में जो छोटी छोटी झाड़ियाँ और वनस्पति पाई जाती है उसके पास बनने वाले जो मिट्टी का निक्षेपण है, उससे पास मिट्टी का जो बालू का स्तूप बन जाते हैं वो क्या कहलाते हैं, सब्र का बीज। फिर अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, इर्ग रेतीला मरुस्थल को कहते हैं, हमादा पथरीला मरुस्थल को कहते हैं। रेग रेत दोनों गुण हो, रेतीला भी हो और पथरीला भी हो, उसे रेग कहते हैं। धोरे लहरदार बालू का स्तूप धोरे कहलाते हैं। दरियन गतिशील बालू का स्तूप को जैसलमेर में, जैसलमेर स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं, दरियन कहा जाता है। मरुस्थलीकरण या मरुस्थल मार्च, मरुस्थल का आगे बढ़ना मरुस्थलीकरण या मरुस्थल का मार्च कहलाता है। इसकी दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बढ़ रहा है। सर्वाधिक जो मरुस्थलीकरण में योगदान है वह बरखान का है, बरखान बालू का स्तूप का है। और इसकी जो गति बढ़ रहा है, मरुस्थल जो बढ़ रहा है वो हरियाणा की ओर बढ़ रहा है। ये मरुस्थल मरुस्थल टर्शियल काल, मरुस्थल में टर्शियल काल के अवशेष पाए जाते हैं, जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, प्राकृतिक गैसें, ये मुख्यतः अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। मरुस्थल में पीवड़ा नामक एक सांप की प्रजाति होती है, इसका रंग पीला होता है, सर्वाधिक जैसलमेर में पाया जाता है। फिर आ जाता है नखलिस्तान।
यह मरुद्यान मरुस्थल में जल बेसिन जिनके चारों ओर हरियाली विकसित हो, हरियाली विकसित हो जाती है, वो नकली स्थान या मरुद्यान कहलाते हैं। बाप बोल्डर क्ले, हिमानी ग्लेशियर, ये क्या है कि बड़े बड़े पत्थरों के टुकड़े थे जिसे हिमानी द्वारा छोटे छोटे कंकरों में बदल दिया गया। हिमानी ग्लेशियर के जमा किए गए अवसाद क्या कहलाते हैं? बाप बोल्डर क्ले। इनका जो विस्तार पहले जोधपुर में था, अब फलोदी में है। इनका काल है परमो कार्बोनिफेरस काल और 25 से 28 करोड़ वर्ष पूर्व। फिर आ जाता है आकुलवुड फॉसिल पार्क, ये जैसलमेर के राष्ट्रीय मरुद्यान में विस्तार है। जुरासिक काल का है ये 18 करोड़ वर्ष पूर्व का। आकलवुड, वुड का मतलब लकड़ी, वुड लकड़ी, तो विश्व में लकड़ी के प्राचीनतम अवशेष हैं। फिर आ जाता है थार मरुस्थल, इसको महान भारतीय मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। इसका विस्तार राजस्थान में बासठ प्रतिशत है। इसका निर्माण दक्षिणी दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवनों से हुआ है और दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवनों से निर्माण निर्मित होने वाला थार का मरुस्थल अकेला है, अकेला है। थार मरुस्थल इसको थली शुष्क बालू का मैदान के नाम से जाना जाता है, जो पोलियो आर्टिक अफ्रीकी मरुस्थल का पूर्वी भाग है। वर्तमान में अंतर्वर्ती जिले 21 हैं, पहले 8 थे। वर्तमान में सर्वाधिक जिलों की सीमा जयपुर ग्रामीण से लगती है, जबकि पहले पाली से लगती थी। 12 जिलों की लगती है जयपुर ग्रामीण से, पहले पाली की 8 जिलों से लगती थी। मरुस्थल में पोकरण से और मोहन पोकरण व मोहनगढ़ के मोहनगढ़ पोकरण व मोहनगढ़ के मध्य 60 किलोमीटर चौड़ी एक पट, जलपट्टी पाई जाती है। इस जलपट्टी में चांदन नलकूप है, जिसे थार का गढ़ा कहा जाता है और इसी लाठी क्षेत्र लाठी क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें सेवन घास पाई जाती है। इस सेवन घास को गोडावन की शरणस्थली कहा जाता है। ये दुधारू पशुओं के लिए बहुत उपयोगी होती है। फिर आ जाती है पलाया खड़ीन डाड। तो मरुस्थल में निम्न भूमि जो तली होती है, मरुस्थल बालू का स्तूप, बालू का स्तूप के ये बालू का स्तूप हैं। तो ये जो तल्ली है इसमें अस्थायी झीलों का जो निर्माण होता है, इन अस्थायी झीलों को पलाया खड़ीन डाड के नाम से जाना जाता है। ये यहाँ जो अस्थायी झीलें हैं, इन अस्थायी झीलों को पलाया खड़ीन डाड के नाम से जाना जाता है। और इन अस्थायी झीलों से पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा खड़ीन खड़ीन कृषि की जाती है।